नमस्कार साथियों, मैं प्रशांत आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं आपके इस चैनल पर। तो ये आपका क्रॉनिकल मैगजीन का जो सेशन चल रहा है, उस सभी उस सेशन में आप सभी साथियों का हृदय से अभिनंदन है। तो <clears throat> जो ये आपकी क्लास चल रही है, इसके तहत हमने सितंबर और अगस्त महीने के क्रॉनिकल मैगजीन को अच्छे से कर लिया है। अब ये सितंबर महीने का क्रॉनिकल मैगजीन है, इसके तहत हमने सात आठ वीडियोस इसको कर लिए हैं, ठीक है। पर्यावरण और पारिस्थितिकी संबंधित जो भी आपके करंट अफेयर थे सितंबर महीने के मैगजीन में, उसको हमने अच्छे से कंप्लीट कर दिया है। अब आज की क्लास में हम रिपोर्ट्स एवं सूचकांक जो आए हुए हैं सितंबर महीने के मैगजीन में, उसको अच्छे से स्टडी करेंगे। यह आपकी जो क्लास है UPPSC के RO/ARO, चाहे UPPCS का जो प्री का एग्जाम है उसके लिए महत्वपूर्ण है। इसके साथ साथ इसके साथ साथ आपका जो भी ये UPSSC का जब पेट का एग्जाम हो, चाहे जूनियर असिस्टेंट पाँच हज़ार पाँच सौ बारह या लोअर पीसीएस का जो भी एग्जाम होगा, वो सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो इन सभी के लिए क्लास है। <clears throat> आप एक करंट अफेयर का और इनिशिएटिव हमारा चल रहा है, वो घटना चक्र की आय दृष्टि जो मैगजीन ईयरली होती है, उसको भी हम अच्छे से करा रहे हैं। उसमें भी चार पांच वीडियो हो चुके हैं, उसको भी पांच वीडियो उसमें हो चुके हैं, तो आप उसको भी अच्छे से देखिए और अच्छे से कवर करिए, ठीक है। ये आपकी मंथली मैगजीन है, अगर आप इसको अच्छे से पढ़ेंगे तो जब आप ईयरली मैगजीन पढ़ेंगे तो आपको अच्छे से करंट अफेयर समझ में आएंगे, ठीक है। <clears throat> तो वीडियो को शुरू करने से पहले सभी मित्रों से अनुरोध है कि आप ज़्यादा ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, ज़्यादा ज़्यादा लाइक करें। आप हमारे टेलीग्राम चैनल, व्हाट्सएप चैनल, इंस्टाग्राम पे सब जगह फॉलो कर लें और उसे जुड़ जाएँ, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो पहला हमारा है रिपोर्ट्स में, पहला रिपोर्ट आपका आया है हेनले हेनले पासपोर्ट सूचकांक, जो जुलाई 2024 में लागू है। तेईस जुलाई 2024 को वैश्विक नागरिकता और निवास सलाहकार कंपनी हेनले एंड पार्टनर्स ने किसने जारी किया है? हेनले एंड पार्टनर्स द्वारा हेनले पासपोर्ट सूचकांक दो हज़ार जुलाई 2024 को जारी किया गया, ठीक है। 2024 में हेनले पासपोर्ट सूचकांक में भारत, सेनेगल और तजाकिस्तान के साथ संयुक्त रूप से बयासीवें स्थान पर है। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको याद करेंगे आप कि भारत, सेनेगल, तजाकिस्तान के साथ बयासीवें नंबर पे संयुक्त रूप से है। हेनले पासपोर्ट रैंकिंग में भारत बयासीवें नंबर पे है, किसके साथ है? सेनेगल और तजाकिस्तान के साथ है, ठीक है। भारत का पासपोर्ट अट्ठावन देशों में वीजा मुक्त पहुंच है, ठीक है। तो भारत का पासपोर्ट में अट्ठावन देशों में वीजा मुक्त है। जनवरी 2024 में जारी किए गए सूचकांक में भारत अस्सीवें नंबर पे था, ठीक है। तो जनवरी में जो सूचकांक जारी हुआ था भारत उसमें अस्सीवें नंबर पे था, मतलब उसका दो सूचकांक घट गया है, ठीक है। तो बयासीवें नंबर पर पहुंच गया किसके साथ? सेनेगल और तजाकिस्तान के साथ। जुलाई 2024 में हेनले पासपोर्ट सूचकांक में सिंगापुर ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया, जो एक सौ पंचानवे देशों में वीजा मुक्त या वीजा ऑन अराइवल पहुंच देता है, ठीक है। तो सिंगापुर पहले नंबर पर है, जो एक सौ पंचानवे देशों में वीजा मुक्त या वीजा ऑन अराइवल पहुंच देता है। सूचकांक में अफगानिस्तान केवल 26 गंतव्यों के साथ वीजा मुक्त प्रवेश में अंतिम स्थान पर है। तो अफगानिस्तान सबसे नीचे है 26 गंतव्यों के साथ। हेनले पासपोर्ट सूचकांक को 2006 में लॉन्च किया गया था। अब हेनले पासपोर्ट सूचकांक को सर्वप्रथम कब शुरू किया गया था? 2006 में शुरू किया गया था, ठीक है। इंडेक्स में एक सौ निन्यानवे पासपोर्ट और 227 यात्रा गंतव्य शामिल हैं। तो एक सौ निन्यानवे पासपोर्ट हैं और दो सौ यात्रा गंतव्य शामिल है। यह अंतर्राष्ट्रीय वायु परिवहन संघ से एकत्र किए गए डेटा पर आधारित है। तो शीर्ष शक्तिशाली पासपोर्ट में कौन कौन से हैं? तो पहले नंबर पर आपका सिंगापुर है एक सौ पंचानवे देशों के साथ, दूसरे नंबर पर France, Germany, Italy, Japan, Spain है एक सौ बानवे के साथ, तीसरे पर Austria, Finland, Ireland, Luxembourg, Netherland, दक्षिण कोरिया, स्वीडन एक सौ इक्यानवे, चौथे नंबर पर Belgium, Denmark, New Zealand, Norway, Switzerland, United Kingdom है, और पांचवें नंबर पे आपका ऑस्ट्रेलिया और पुर्तगाल है, ठीक है। तो भारत कितने नंबर पे है? बयासीवें नंबर पे, किसी के साथ है? सेनेगल और तजाकिस्तान के साथ है। और वो कितने देशों में वीजा फ्री है? तो अट्ठावन देशों में। पहले नंबर पर सिंगापुर एक सौ पंचानवे देशों के साथ, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं। विश्व के वनों की स्थिति रिपोर्ट 2024, 22 जुलाई 2024 को संयुक्त राष्ट्र के खाद्य एवं कृषि संगठन ने विश्व के वनों की स्थिति 2024 रिपोर्ट जारी की है, ठीक है। जलवायु परिवर्तन वनों में वनाग्नि और कीटों जैसे तनाव के प्रति अधिक संवेदनशील बना बना रहा है। वर्ष 2023 के में आग लगने से वैश्विक स्तर पर अनुमानतः छः हज़ार छः सौ सतासी मेगाटन कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित हुआ है, ठीक है। तो 2023 में आग लगने के कारण छः हज़ार छः सौ सतासी मेगा मेगाटन कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित हुआ है, मतलब ज़्यादा प्रदूषण फैला है। <clears throat> दुनिया के सत्तर परसेंट गरीब लोग भोजन, दवा, ऊर्जा, आय और अन्य उद्देश्यों के लिए वन्य जीवों पर निर्भर करते हैं। रिपोर्ट के अनुसार 2020 में वैश्विक वन क्षेत्र लगभग 4.1 बिलियन हेक्टेयर एवं या भूमि क्षेत्र 31 परसेंट था, ठीक है। कितना था? 2020 में वैश्विक वन क्षेत्र लगभग 4.1 बिलियन हेक्टेयर या भूमि क्षेत्र 31 परसेंट था। वन क्षेत्र वाले शीर्ष पाँच देश, वन क्षेत्र वाले शीर्ष पाँच देश में रूस पहले नंबर पे है, ब्राजील दूसरे पे, कनाडा तीसरे पे, संयुक्त राज्य अमेरिका चौथे पे और चाइना पहले पे, ठीक है। तो पाँचवें नंबर पे। तो पहले नंबर पर कौन सा है? रसिया संघ है, रूसियन संघ है, दूसरे ब्राजील है, कनाडा तीसरे पे है, संयुक्त राज्य अमेरिका चौथे पे है, और चाइना पाँचवें नंबर पे है, ठीक है। जो वैश्विक वन क्षेत्र का इन, इन पांचों देशों में चौवन परसेंट है, चौवन परसेंट वैश्विक वन क्षेत्र का, ठीक है। जो ये आपका इकतीस परसेंट है ना, इकतीस परसेंट का चौवन परसेंट इन्हीं पांचों देशों में है। रिपोर्ट के अनुमान लगाया गया है कि 1990 से 2020 के बीच में लगभग 420 मिलियन हेक्टेयर वन भूमि उपयोग में परिवर्तित हो गई है, ठीक है। तो मतलब जो 420 मिलियन हेक्टेयर वन भूमि थी उसके पेड़ों को काट कर उसको उपयोग में ले लिया गया है 1990 से 2020 के बीच में, ठीक है। बस आपको इतना याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। भारत के लिए ई मोबिलिटी अनुसंधान एवं विकास रोड मैप, ये क्या है? 16 जुलाई 2024 को भारत सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार प्रोफेसर अजय कुमार सूद ने नई दिल्ली के विज्ञान भवन में भारत के लिए ई मोबिलिटी अनुसंधान एवं विकास रोड मैप रिपोर्ट जारी किया। तो किसने जारी किया है? भारत के लिए नई दिल्ली में, भारत के विज्ञान भवन में भारत के लिए ई मोबिलिटी अनुसंधान एवं विकास रोड मैप किसने जारी किया है? भारत के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार प्रोफेसर अजय कुमार सूद ने।
रिपोर्ट के अनुसंधान परियोजनाओं में चार महत्वपूर्ण क्षेत्रों में वर्गीकृत किया गया है। तो चार महत्वपूर्ण क्षेत्रों में कौन कौन से हैं? ऊर्जा भंडार सेल, ईवी एग्रीगेट्स, सामग्री एवं रिसाइकलिंग, चार्जिंग एवं ईंधन भरना। यह रोडमैप अगले पाँच वर्षों में ई मोबिलिटी में आत्मनिर्भर बनकर वैश्विक नेतृत्व हासिल करने के लिए स्पष्ट मार्ग प्रदान करेगा। ठीक है, उदाहरण के लिए उच्च ऊर्जा लिथियम बैटरी के लिए सॉलिड स्टेट इलेक्ट्रोलाइट्स ऊर्जा भंडारण सेल क्षेत्र में तहत एक परियोजना है। इसमें तीन वर्षों के समय लगेगा। इसकी लागत पचास करोड़ से अधिक है। भारत ने इलेक्ट्रा इलेक्ट्रिक वाहन का उत्पादन मुख्य रूप से विदेशों से आयातित लिथियम बैटरी पर निर्भर करता है। हालांकि भारत में बड़े लिथियम भंडार की घोषणा की गई थी, लेकिन अभी तक कुछ पर्याप्त दोहन नहीं हो सका। मतलब लिथियम का भंडार भारत में है, लेकिन वहाँ से लिथियम निकाला नहीं जा पा रहा है। ठीक है, सरकार ने हाल ही में निजी क्षेत्र को इसमें कुछ दुर्लभ पृथ्वी खनिजों को खनन के लिए मंजूरी दी है। सरकार के अनुमान लगाया है कि 2030 तक भारत 30 परसेंट वाहन इलेक्ट्रिक होंगे। तो भारत के 30 परसेंट वाहन इलेक्ट्रिक होंगे कब तक? 2030 तक। ठीक है, भारत में चलने वाले जितने भी वाहन हैं उसका 30 परसेंट इलेक्ट्रिक हो जाएगा 2030 तक। आगे बढ़ते हैं। डीपीआई पर भारत के जी ट्वेंटी टास्क फोर्स की रिपोर्ट क्या है? आर्थिक आर्थिक परिवर्तन, वित्तीय समावेश और विकास के लिए डिजिटल सार्वजनिक अवसंरचना पर भारत के जी ट्वेंटी टास्क फोर्स द्वारा अंतिम डिजिटल सार्वजनिक अवसंरचना पर Bharat G twenty task force report जारी की गई है। टास्क फोर्स का नेतृत्व भारत के जी ट्वेंटी शेरपा अमिताभ कांत तथा इन्फोसिस के सह संस्थापक अध्यक्ष यू I D I के संस्थापक अध्यक्ष नंदन नीलेकणी ने किया। ठीक है, जनवरी 2023 में टास्क फोर्स की स्थापना डिजिटल सार्वजनिक अवसंरचना और वित्तीय समावेश पर भारत के जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी एजेंडे और प्राथमिकताओं के देखरेख में उन्हें प्राप्त करने की सुविधा प्रदान करने के लिए की गई थी। ठीक है, बाकी का और पॉइंट जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको इतना पॉइंट देखना है और पढ़ लेना है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी आप एक बार पढ़ लेंगे कि इसका G twenty task force report किसने जारी किया है, तो जी ट्वेंटी शेरपा कौन थे? अमिताभ कांत ने। ठीक है, जो कि पहले नीति आयोग के सीईओ भी रह चुके हैं। S D G India index दो हज़ार तेईस चौबीस क्या है? नीति आयोग ने संयुक्त राष्ट्र के सभी सदस्य देशों द्वारा 2015 में अपनाए गए 16 सतत सतत विकास लक्ष्यों पर भारत की प्रगति पर अपनी चौथी मूल्यांकन report S D G India index 2024 जारी किया। S D G India index एक से सौ पैमाने पर 16 लक्ष्यों पर प्रगति की रिपोर्ट में भारत का एस डी जी स्कोर कितना है? छाछठ अंक के सुधर कर इकहत्तर पर हो गया। तो भारत का एस डी जी रिपोर्ट कितना है? इकहत्तर हो गया है। रिपोर्ट के अनुसार गरीबी लक्ष्य एक गरीबी उन्मूलन, रिपोर्ट के अनुसार लक्ष्य गरीबी उन्मूलन, लक्ष्य आठ आर्थिक विकास, लक्ष्य तेरह जलवायु कार्रवाई और लक्ष्य पंद्रह भूमि पर जीवन पर उल्लेखनीय प्रगति देखी गई है। तो भारत में गरीबी उन्मूलन, आर्थिक विकास, जलवायु कार्रवाई, भूमि पर जीवन के उल्लेखनीय प्रगति दर्ज की गई है। उत्तराखंड, केरल 79 अंकों के साथ शीर्ष पर शीर्ष प्रदर्शन करने वाले राज्य हैं। तमिलनाडु अट्ठारह अंक के साथ दूसरे नंबर पर, गोवा सतहत्तर, गोवा और हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश भी सतहत्तर अंकों के साथ तीसरे पर है। सबसे नीचे स्थान पे आपका कौन है? बिहार सत्तावन अंकों के साथ, अट्ठा बासठ नंबर के साथ झारखंड और नागालैंड आपका तिरसठ के साथ तीसरे नंबर पर है। ठीक है, उत्तर प्रदेश ने वर्ष 2020-21 के स्कोर में 60 की तुलना में सड़सठ स्कोर अर्जित किया है, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश ने कितना अर्जित किया है, उत्तर प्रदेश का स्कोर कितना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये सवाल। एसडीजी जो रैंकिंग जारी हुई है नीति आयोग की, उसमें उत्तर प्रदेश का स्कोर कितना है, तो 2020-21 में उत्तर प्रदेश का स्कोर 60 था, जो 2023-24 में कितना हो गया, सड़सठ, जिसमें यह परफॉर्मर से फ्रंट रनर्स के श्रेणी में शामिल हो गया है, ठीक है। तो आपको पता होगा कि तीन श्रेणी होता है, परफॉर्मर जो होते हैं उनचास से चौंसठ के बीच में होते हैं, तो पैंसठ से सड़सठ के, पैंसठ से निन्यानवे के बीच में फ्रंट रनर की श्रेणी में उत्तर प्रदेश शामिल हो गया है। इसको आपको याद रखना है। पहला आकांक्षी होता है, फिर परफॉर्मर होता है, फिर फ्रंट रनर होता है, फिर अचीवर होता है, ठीक है। तो फ्रंट रनर की श्रेणी में कौन आ गया है, उत्तर प्रदेश आ गया है सड़सठ पॉइंटों के साथ, ठीक है। केंद्र शासित प्रदेशों में शीर्ष पाँच प्रदर्शन करने वाले राज्य में चंडीगढ़, जम्मू कश्मीर, पुडुचेरी। तो चंडीगढ़ का स्कोर कितना है, चंडीगढ़ का स्कोर आपका छिहत्तर है, ठीक है। तो चंडीगढ़ का स्कोर आपका छिहत्तर है। जम्मू कश्मीर, पुडुचेरी, अंडमान निकोबार और है। सबसे नीचे में कौन है इसमें, इसमें सबसे नीचे में आपका है वो क्या नाम है, दादरा नगर हवेली, ठीक है। विश्व, अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आपका है, <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है विश्व जनसंख्या संभावना 2024 रिपोर्ट। 11 जुलाई 2024 को संयुक्त राष्ट्र के आर्थिक एवं सामाजिक मामलों के विभाग द्वारा विश्व जनसंख्या संभावना रिपोर्ट जारी किया गया। किसके द्वारा? संयुक्त राष्ट्र के आर्थिक एवं सामाजिक मामलों के विभाग द्वारा विश्व जनसंख्या संभावना 2024 रिपोर्ट जारी किया गया, ठीक है। रिपोर्ट के अनुसार भारत की जनसंख्या दो हज़ार बासठ तक एक दशमलव सात एक सौ सत्तर अरब तक पहुंचने का अनुमान है, जिसके बाद संभवतः वह बारह परसेंट घट जाएगी, ठीक है। तो दो हज़ार बासठ के बाद भारत की जनसंख्या घटने लगेगी बारह परसेंट, ठीक है। वर्ष 2024 में भारत की जनसंख्या कितना है, 145 करोड़, मतलब एक दशमलव चार पाँच अरब है। दो हज़ार चौवन में यह एक सौ उनहत्तर हो जाएगी, ठीक है। और दो हज़ार बासठ में कितना होगी, एक सौ सत्तर दशमलव जीरो एक अरब हो जाएगी, जो बारह परसेंट उसके बाद दो हज़ार बासठ के बाद घटने लगेगी, ठीक है। भारत वर्ष 2023 में चीन को पीछे छोड़कर विश्व का सबसे अधिक वाला राज्य बन गया है। विश्व की जनसंख्या 2080 के दशक के मध्य में 10.3 पहुंचेगी। 2080 तक का विश्व की जनसंख्या 10.3 बिलियन तक पहुंच जाएगी, मिलियन बिलियन तक पहुंच जाएगी, जो 2024 में 8.2 बिलियन है, ठीक है। तो 10.3 बिलियन हो जाएगी विश्व की जनसंख्या, जो कि वर्तमान 2024 में 8.2 बिलियन है, ठीक है। रिपोर्ट के अनुसार चीन की जनसंख्या चीन की जनसंख्या 2024 में एक दशमलव चार एक बिलियन है, जो कि दो हज़ार चौवन में घटकर एक दशमलव दो एक बिलियन हो जाएगी और इक्कीस सौ में यह और अधिक घटकर 633 मिलियन हो जाएगी, मतलब 633 मिलियन जनसंख्या हो जाएगी चाइना की इक्कीस सौ जब आएगा, ठीक है। और भारत की जनसंख्या 170 के लगभग हो जाएगी दो हज़ार बासठ में, उसके बाद वहाँ से घटना शुरू होगी और 12 परसेंट घटेगी उसके बाद, ठीक है। तो यह है आपका किसके द्वारा, संयुक्त राष्ट्र के आर्थिक और सामाजिक मामलों के विभाग द्वारा जारी विश्व जनसंख्या संभावना 2024 रिपोर्ट, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। वित्तीय समावेश सूचकांक, वित्तीय समावेश सूचकांक ये क्या है, देखिए वित्तीय समावेश सूचकांक 9 जुलाई 2024 को भारतीय रिजर्व बैंक ने 31 मार्च 2024 को समाप्त वर्ष के लिए समग्र वित्तीय समावेश सूचकांक जारी किया। तो किसने जारी किया? समग्र वित्तीय समावेश सूचकांक भारतीय रिजर्व बैंक ने 31 जुलाई 2024 को समाप्त वर्ष के लिए जारी किया है, ठीक है। मार्च 2024 के लिए सूचकांक का मूल्य चौंसठ दशमलव दो है, जबकि मार्च 2023 में साढ़े मार्च 2024 में चौंसठ दशमलव दो जबकि तेईस में साठ दशमलव एक रहा, ठीक है। यह सूचकांक भारतीय रिजर्व बैंक ने पहली बार वित्त वर्ष 2020-21 के लिए अगस्त 2021 में बिना किसी आधार वर्ष के प्रकाशित किया गया, ठीक है। सूचकांक में सत्तावन संतानवे संकेतक पर आधारित है, जो सेवाओं की पहुंच, आसानी उपलब्धता और उपयोग द्वारा सेवाओं की गुणवत्ता पर आधारित है। यह वित्तीय समावेश के विभिन्न पहलुओं पर जानकारी को जीरो से सौ के बीच में एकल मान प्रस्तुत करता है, जहां जीरो पूर्ण वित्तीय बहिष्करण तथा सौ पूर्ण वित्तीय समावेशन है, ठीक है। तो जीरो से सौ के बीच में है, जीरो मतलब क्या होता है, पूर्ण वित्तीय बहिष्करण, और सौ मतलब पूर्ण वित्तीय समावेशन है, ठीक है। इसमें तीन व्यापारिक व्यापक पैरामीटर हैं, पहुंच पैरामीटर पहुंच पैंतीस परसेंट, उपभोग पैंतालीस परसेंट, गुणवत्ता बीस परसेंट, जिसमें प्रत्येक के विभिन्न आयाम शामिल है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इसको इतना ही पढ़ना है। वित्तीय समावेश सूचकांक किसने जारी किया है, भारतीय रिजर्व बैंक ने, बस आपको इतना याद रखना है, ठीक है। तो ये आपका रिपोर्ट और सूचकांक संबंधित सितंबर महीने के करंट अफेयर का, क्रॉनिकल मैगजीन के करंट अफेयर का ये आपका ये भी पॉइंट आपका क्लियर हो गया, ठीक है। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप जाइएगा कमेंट बॉक्स में नीचे बताएंगे। आप अपने सुझाव, अपने क्वेश्चंस भी कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे, हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़्यादा ज़्यादा, हमारे यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करेंगे और हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सअप चैनल से जरूर जुड़ेंगे। अगर पुराने वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप जाके देख सकते हैं क्रॉनिकल मैगजीन 2024 के नाम से। और एक करंट अफेयर का और इनिशिएटिव हमने शुरू किया, घटना चक्र का आई दृष्टि मैगजीन जो, उसको भी हम करा रहे हैं, तो उसको भी आप जाके देख सकते हैं। चार पाँच वीडियो उसका भी हो चुका है, ठीक है। तो पुनः सभी साथियों से मैं बोलना चाहूँगा, अनुरोध करना चाहूँगा कि आप ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, ज़्यादा लाइक करें। हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सअप चैनल को जरूर ज्वाइन करके रखें, जिसका लिंक नीचे मिल जाएगा, या तो कमेंट बॉक्स में, या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे आपके यूट्यूब चैनल के, तो वहाँ पर भी सारे टेलीग्राम, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम सब मिल जाएंगे। आप हमारे पर्सनल, मेरे Prashant Mishra के पर्सनल इंस्टाग्राम आईडी से भी जुड़ सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्लास के साथ। धन्यवाद।